होम्योपैथी में नेज़ल स्प्रे जो आते हैं उनमें से एक है ये वीज़ल का Nasoline Spray और बैक्सन का नेज़ल एड स्प्रे। तो आप देख सकते हैं इन दोनों के कंटेंट्स में थोड़ा सा एक माइल्ड डिफरेंस है जिसकी आप देख पा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं नेजोलिन में एक दो कंटेंट्स एक्स्ट्रा डले हुए हैं, बट पोटेंसी का थोड़ा सा फ़र्क है। बाकी प्राइस में भी ऐसा कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। और अंदर से अगर पैकिंग की बात करें तो आइए आपको दिखाते हैं। जो नेज़ल एड स्प्रे है बैक्सन का वो कुछ ऐसा है। और वहीं बात करें अगर Nasoline Spray की तो वीज़ल का जो Nasoline Spray है कुछ ऐसा है। हालांकि कंपैरिजन वाइज अगर मैं कहूँ तो दोनों ही स्प्रे काफ़ी इफ़ेक्टिव है, स्नीजिंग और डिस्निया और राइनाइटिस यानी कि एलर्जी वगैरह जो हो जाती है मौसम चेंज होने में, या फिर नाक में आपकी ब्लॉकेज हो जाता है तब। तो काफ़ी अच्छे स्प्रे है। होम्योपैथी में इसका इस्तेमाल होता है एज नेज़ल स्प्रे। तो इनको मैं एड ऑन रेमेडी की तरह देता हूँ पेशेंट्स को जिनको इस तरह की कोई एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम होती है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस तरह का कंटेंट इस चैनल में आते रहता है। सब्सक्राइब कर लीजिए, कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। Thank you so much.